बेटियों के लिए एक सुनहरा भविष्य Sukanya Samriddhi Yojana क्या है? यह योजना भारत सरकार द्वारा बेटियों के उज्जवल भविष्य को सुनिश्चित करने के लिए शुरू की गई एक महत्वपूर्ण पहल है। भारत में बेटियों को हमेशा से लक्ष्मी का रूप माना गया है। वे घर की रौनक और परिवार की शान होती हैं, लेकिन उनके भविष्य की सुरक्षा के लिए हमें ठोस कदम उठाने की आवश्यकता है। लेकिन अक्सर उनकी पढ़ाई और शादी जैसी जिम्मेदारियों के कारण उनकी पैसों की सुरक्षा पीछे छूट जाती है। माता-पिता की चिंताएँ बढ़ जाती हैं और बेटियों के सपनों को पूरा करने में आर्थिक बाधाएँ आ सकती हैं। इसी कमी को पूरा करने और बेटियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत सरकार ने Sukanya Samriddhi Yojana शुरू की। यह योजना बेटियों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है। यह योजना खास तौर पर बेटियों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए बनाई गई है, ताकि वो अपने पैरों पर खड़ी हो सकें और अपने सपनों को पूरा कर सकें। यह योजना उन्हें शिक्षा और शादी के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करती है। यह योजना न केवल पैसों की सुरक्षा देती है, बल्कि बेटियों के प्रति लोगों की सोच को बदलने में भी मदद करती है। यह समाज में बेटियों के महत्व को बढ़ावा देती है और उन्हें आत्मनिर्भर बनने के लिए प्रेरित करती है। Sukanya Samriddhi Yojana के जरिए माता-पिता अपनी बेटियों के भविष्य में इन्वेस्ट कर सकते हैं और उन्हें एक मजबूत भविष्य दे सकते हैं। यह योजना माता-पिता को नियमित बचत करने के लिए प्रेरित करती है। यह योजना छोटी बचत को बढ़ावा देती है और साथ ही लड़कियों को हायर एजुकेशन और शादी जैसे जरूरी कामों के लिए पैसे की मदद देती है। यह योजना बेटियों के सपनों को साकार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इस वीडियो में हम Sukanya Samriddhi Yojana के बारे में विस्तार से जानेंगे, इसके फायदे, का खासियत और इसमें अप्लाई कैसे करें, ये सब समझेंगे। हम आपको बताएँगे कि इस योजना का लाभ कैसे उठाया जा सकता है और इसके लिए क्या-क्या प्रक्रियाएँ हैं। साथ ही हम यह भी जानेंगे कि इस योजना के तहत कौन-कौन से दस्तावेज आवश्यक हैं और इसे कैसे आसानी से लागू किया जा सकता है। सपनों को पंख देने का एक जरिया Sukanya Samriddhi Yojana क्या है? Sukanya Samriddhi Yojana भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक बचत योजना है, जो खास तौर पर बेटी की पढ़ाई और शादी जैसे जरूरी कामों के लिए बनाई गई है। यह योजना न केवल माता-पिता को अपनी बेटियों के भविष्य के लिए बचत करने के लिए प्रेरित करती है, बल्कि उन्हें एक सुरक्षित और स्थिर वित्तीय भविष्य की ओर भी ले जाती है। इस योजना का मकसद माता-पिता को अपनी बेटियों के भविष्य के लिए बचत करने के लिए प्रेरित करना है, खासकर उन परिवारों में जहाँ बेटियों को अक्सर पढ़ाई और दूसरे मौकों से वंचित रखा जाता है। यह योजना उन परिवारों के लिए एक वरदान साबित हो सकती है जो अपनी बेटियों को उच्च शिक्षा और बेहतर जीवन देने का सपना देखते हैं। यह योजना अच्छा ब्याज और टैक्स में छूट देती है, जो इसे लंबे समय के लिए बचत करने का एक बढ़िया विकल्प बनाता है। इसके तहत मिलने वाला ब्याज दर अन्य बचत योजनाओं की तुलना में अधिक होता है, जिससे माता-पिता को अधिक लाभ मिलता है।
Sukanya Samriddhi Yojana के तहत माता पिता या कानूनी अभिभावक अपनी बेटी के नाम से एक खाता खुलवा सकते हैं और उसमें नियमित रूप से पैसे जमा कर सकते हैं। इस खाते में जमा की गई राशि पर सरकार द्वारा निर्धारित ब्याज दर से ब्याज मिलता है, जो समय समय पर बदलता रहता है। खाते में जमा पैसों पर सरकार द्वारा तय किए गए रेट से ब्याज मिलता है, जो समय समय पर बदलता रहता है। ये ब्याज दर अन्य बचत योजनाओं की तुलना में अधिक होती है, जिससे माता पिता को अधिक लाभ मिलता है। इस योजना की सबसे खास बात यह है कि इसमें निवेश किए गए पैसों पर टैक्स में छूट मिलती है, जिससे यह और भी फायदेमंद हो जाती है। इसके अलावा इस योजना के तहत माता पिता को अपनी बेटी की शिक्षा और शादी के लिए एक सुरक्षित और स्थिर वित्तीय भविष्य की योजना बनाने में मदद मिलती है। यह योजना न केवल वित्तीय सुरक्षा प्रदान करती है, बल्कि माता पिता को अपनी बेटियों के सपनों को साकार करने में भी मदद करती है। योजना की शुरुआत बेटियों के सशक्तिकरण की दिशा में एक कदम। यह कदम न केवल बेटियों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए उठाया गया है, बल्कि समाज में उनकी स्थिति को भी मजबूत करने के लिए है। Sukanya Samriddhi Yojana की शुरुआत जनवरी 2014 में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत की गई थी। इस योजना का उद्देश्य बेटियों को आर्थिक रूप से सशक्त बनाना और उनके शिक्षा और स्वास्थ्य को सुनिश्चित करना है। इस अभियान का मकसद देश में लड़के लड़कियों के अनुपात में सुधार लाना और लड़कियों के साथ होने वाले भेदभाव को दूर करना था। यह अभियान समाज में बेटियों के प्रति सकारात्मक सोच को बढ़ावा देने के लिए भी है। Sukanya Samriddhi Yojana इस अभियान का एक अहम हिस्सा है, जो लड़कियों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने और उन्हें पढ़ाई और करियर के समान अवसर दिलाने पर जोर देता है। इस योजना के तहत बेटियों के लिए एक विशेष बचत खाता खोला जाता है, जिसमें माता पिता नियमित रूप से जमा कर सकते हैं। इस योजना के जरिए सरकार ने बेटियों को लेकर लोगों की सोच बदलने की कोशिश की है और उन्हें एक बोझ की तरह देखने के बजाय उन्हें एक कीमती तोहफे की तरह अपनाने का संदेश दिया है। यह योजना न केवल आर्थिक सुरक्षा प्रदान करती है, बल्कि बेटियों के प्रति समाज की सोच को भी बदलने में मदद करती है। योजना की शुरुआत के बाद से लाखों माता पिता ने अपनी बेटियों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए इस योजना में इन्वेस्ट किया है। इस योजना के तहत माता पिता को टैक्स में भी छूट मिलती है, जिससे वे और अधिक प्रोत्साहित होते हैं। यह योजना न केवल पैसों की सुरक्षा देती है, बल्कि बेटियों के प्रति लोगों की सोच को बदलने में भी अहम भूमिका निभा रही है। इसके माध्यम से बेटियों को समाज में समान अधिकार और अवसर मिल रहे हैं, जिससे वे अपने सपनों को पूरा कर सकें और देश के विकास में योगदान दे सकें। इस योजना के माध्यम से सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि बेटियों को हर क्षेत्र में समान अवसर मिलें, चाहे वह शिक्षा हो, खेल हो या कोई अन्य क्षेत्र।
यह योजना बेटियों के सशक्तिकरण की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है, जो उन्हें आत्मनिर्भर और सशक्त बनाने में मदद कर रही है। Sukanya Samriddhi Yojana ने न केवल बेटियों के भविष्य को सुरक्षित किया है, बल्कि समाज में उनकी स्थिति को भी मजबूत किया है। यह योजना एक प्रेरणा है जो समाज को यह संदेश देती है कि बेटियां किसी से कम नहीं हैं और वे भी अपने सपनों को पूरा कर सकती हैं। Sukanya Samriddhi Yojana कौन कौन अप्लाई कर सकता है और खाता कैसे खोलें? Sukanya Samriddhi Yojana के तहत खाता खोलने के लिए कुछ नियम हैं। खाता खुलवाने के लिए बच्ची भारत की नागरिक होनी चाहिए और उसकी उम्र 10 साल से कम होनी चाहिए। खाता किसी भी डाकघर या ऑथराइज्ड बैंक में खुलवाया जा सकता है। खाता खोलने के लिए जरूरी कागजात में बच्ची का जन्म प्रमाण पत्र, माता पिता या अभिभावक का पहचान पत्र और एड्रेस प्रूफ शामिल हैं। खाता खुलवाने के लिए कम से कम 250 रुपये जमा करने होते हैं और एक साल में ज्यादा से ज्यादा 1.5 लाख रुपये जमा किए जा सकते हैं। खाते में जमा राशि पर इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80C के तहत टैक्स में छूट मिलती है। सेक्शन 5, निवेश का आसान तरीका। Sukanya Samriddhi Yojana में पैसे कैसे जमा करें? Sukanya Samriddhi Yojana में पैसे लगाना बहुत आसान है। आप अपने नजदीकी डाकघर या ऑथराइज्ड बैंक में जाकर नकद, चेक या डिमांड ड्राफ्ट के जरिए खाते में पैसे जमा करा सकते हैं। इसके अलावा आप नेट बैंकिंग या ऑनलाइन पेमेंट के जरिए भी खाते में पैसे भेज सकते हैं। खाते में कम से कम 250 रुपये जमा करने होते हैं और एक साल में ज्यादा से ज्यादा 1.5 लाख रुपये जमा किए जा सकते हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार महीने, तीन महीने, छह महीने या साल में एक बार खाते में पैसे जमा कर सकते हैं। ध्यान रखें कि खाता खुलवाने के बाद लगातार 15 साल तक इसमें पैसे जमा करना जरूरी है। सेक्शन 6, आकर्षक ब्याज दरें। Sukanya Samriddhi Yojana में आपका पैसा कैसे बढ़ता है? Sukanya Samriddhi Yojana अच्छा ब्याज देती है, जो बाजार की दूसरी बचत योजनाओं से ज्यादा होता है। ब्याज दर सरकार द्वारा समय समय पर तय की जाती है और यह हर तीन महीने में बदलती रहती है। फिलहाल Sukanya Samriddhi Yojana पर 7.6% की अच्छी ब्याज दर मिल रही है, जिसकी गणना चक्रवृद्धि ब्याज के आधार पर की जाती है। चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब है कि आपको न केवल आपके जमा किए गए पैसों पर बल्कि मिले हुए ब्याज पर भी ब्याज मिलता है, जिससे आपकी बचत तेजी से बढ़ती है। ये योजना लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करने का एक बढ़िया विकल्प है, खासकर उन लोगों के लिए जो अपनी बेटियों के भविष्य के लिए बचत करना चाहते हैं। सेक्शन 7, योजना की अवधि और मैच्योरिटी। Sukanya Samriddhi Yojana से पैसे कब और कैसे निकालें? Sukanya Samriddhi Yojana की अवधि खाता खुलवाने की तारीख से 21 साल है। हालांकि लड़की की शादी होने पर या उसके 18 साल की होने पर कुछ पैसे निकालने की अनुमति होती है। लड़की की हायर एजुकेशन के लिए भी कुछ पैसे निकाले जा सकते हैं। योजना की मैच्योरिटी पर खाता धारक सारे पैसे निकाल सकता है।
जिसमें मूलधन और उस पर मिला हुआ ब्याज शामिल होता है। मैच्योरिटी पर मिलने वाली राशि पर कोई टैक्स नहीं लगता है, यानी आपको इस पर कोई टैक्स नहीं देना होगा। सेक्शन एट, टैक्स लाभ। Sukanya Samriddhi Yojana के खास फायदे। Sukanya Samriddhi Yojana न केवल अच्छा ब्याज देती है, बल्कि इसमें इन्वेस्ट करने पर टैक्स में भी छूट मिलती है। इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन 80 सी के तहत खाते में जमा की गई राशि पर ज्यादा से ज्यादा 1.5 लाख रुपए तक की टैक्स कटौती का लाभ मिलता है। इसके अलावा मैच्योरिटी पर मिलने वाली राशि पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। यह दोहरा टैक्स लाभ Sukanya Samriddhi Yojana को निवेश के लिहाज से और भी फायदेमंद बनाता है। टैक्स लाभ के अलावा Sukanya Samriddhi Yojana निवेशकों को पैसों की सुरक्षा और मन की शांति भी देती है, क्योंकि यह योजना सरकार द्वारा संचालित है।